प्रदेश में समर्थन मूल्य पर धान खरीदी शुरू हो गई है। पहले दिन प्रदेश में लगभग तीस हजार किसानों ने अट्ठासी हजार मीट्रिक टन धान की खरीदी की गई। सभी खरीदी केंद्रों में कोरोना वायरस संक्रमण से सुरक्षा के लिए जारी दिशा निर्देशों का पालन किया जा रहा है। खाद्य विभाग के अधिकारियों ने बताया कि राज्य में इस वर्ष कुल दो हजार चार सौ उनसठ धान खरीदी केंद्रों के माध्यम से धान उपार्जन किया जा रहा है। राज्य सरकार ने किसानों को धान खरीदी के पहले दिन से ही स्वयं के बारदाने में धान बेचने की अनुमति दी है। किसानों से धान खरीदी पुराने जूट के माध्यम से भी किया जा रहा है। किसानों को अब पुराने बारदाने के एवज में 25 रुपए का भुगतान किया जाएगा। राज्य शासन द्वारा 18 रुपए प्रति बोरा निर्धारित दर को बढ़ाकर 25 रुपए प्रति बारदाना कर दिया गया है। इस बीच मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने राज्य शासन के सभी वरिष्ठ अधिकारियों को सहकारी समितियों और धान खरीदी केंद्रों का नियमित रूप से दौरा कर व्यवस्थाओं का जायजा लेने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा है कि धान खरीदी सर्वोच्च प्राथमिकता का कार्य है। किसानों को धान बेचने में किसी भी तरह की दिक्कत न आए, ये सुनिश्चित किया जाना चाहिए। वहीं मुख्यमंत्री ने कल राइस मिलर्स एसोसिएशन के पदाधिकारियों और खाद्य विभाग के अधिकारियों की भी बैठक लेकर धान की कस्टम मिलिंग की तैयारियों की समीक्षा की। मुख्यमंत्री ने राज्य में खरीफ विपणन वर्ष 2021-22 में सुव्यवस्थित कस्टम मिलिंग के लिए राइस मिलरों की प्रोत्साहन राशि को बढ़ाकर 120 रुपए प्रति क्विंटल किए जाने की घोषणा की। उल्लेखनीय है कि प्रदेश में इस साल समर्थन मूल्य पर धान बेचने के लिए बाईस लाख छियासठ हजार किसानों ने अपना पंजीयन कराया है। वहीं चालू खरीफ विपणन वर्ष में एक करोड़ पांच लाख मीट्रिक टन धान खरीदी का अनुमान है।